आज हम एक interesting topic को discuss करने वाले हैं जो है stop loss को हम कैसे use कर सकते हैं या stop loss को हम कैसे लगा सकते हैं option chain को use करके because सबसे important जो चीज़ है वह stop loss को लगाना है और उससे भी ज़्यादा important है उसको सही तरीके से लगाना है तो आज मैं आपको कुछ चीज़े बताने वाला हूँ कि option chain कैसे help करता है एक stop loss को decide करने में चाहे आप option buyer है या option seller है चाहे market में आपका view उपर का है या फिर नीची का तो आप से रिक्वेस्ट है अगर आपको content अच्छा लग रहा है कुछ सीखने का विल रहा है तो आप जूट सकते हैं हमारे चैनल को subscribe करके और साथ मैं bell icon जरूर दबाएगा जिससे आपको सबसे जल्द हमारी वीडियो मिलते रहें सबसे पहले मैं आपको screen पे लेके चलता अब यहां भी देखिए market कहां पर है निफ्टी का हमें example ले रहे हैं लगभग निफ्टी अभी चल रहा है 17,327 में ठीक है अब आपने क्या करना है आपका motive है मैं यहां पर graph भी draw कर लेता हूँ कि market क्या करेगा ऊपर जाएगा ठीक है 17,327 के market existence पर यहां से क्या हो सकता है market उपर जा रहा है आपका view है बट यह नीचे भी तो आ सकता है आप 100% sure तो नहीं है आपके control में तो है नहीं तो हमने क्या करना है 17,300 रिसेंट एक क्या है round level है यहां पर आके देखे हमने क्या करना है put बाली side because हम उपर जा रहे हैं तो हमने put बाला देखना है अगर हमार अभी नीचे जाना है तो हमने call बले side का OI देखना है यहां पर देखे सबसे पहले 300 की बात कर रहे हैं 17,300 यहां पर 37,000 क्या है अभी भी open contracts है open position अभी भी कितनी है 37,000 इसके बाद सबसे बुड़ी position का है 36,000 जो है 17,200 पर अब अगर आप option seller है आप लोग कितना point दे सकते हैं market में maximum suppose करिए 27 point का अपने calculation दे रखा है तो आपका stop loss कहां बनता है 17,300 because यहां पर आप अकेले नहीं है यहां पर 37,000 और भी लोग हैं या फिर और भी open interest के contracts हैं जो आपके साथ execute हो जाएंगे जिनका stop loss आपके साथ जा सकता है अब यहां पर क्या है आप एक चीज इसमें और add कर सकत additional आप जो बड़ी चीजें हैं यह सभी notice करवाता हैं कि जहां पर सबसे ज़्यादा position है वहां पर लगाईए बट मैं थोड़ा सा different करने के कोशिश करता हूं कि वहां पर मत लगाईए आप करिए उससे और से play करिए आप उससे 50 point नीचे चले जाएए in case of nifty similarly opposite side में अगर मेरा view है क्या market के करने वाला है नीचे जाने वाला है तो graph के बनेगा यहां पर ऐसे बनेगा कुछ-कुछ ठीक है अब मुझे क्या देखना है call वाली site में उपर से जहां पर सबसे ज़्यादा quantities है वह कहां पर यहां पर आपको दिख जाएगा 40,80,000 कहां पर है आपको position दिख रहा है 30,40,000 आपको देखना नहीं है वहां पर कितने लोग है आपको क्या करना है अपने से पहले ज़्यादा लोगों को रखना है उससे क्या हो जाते है आप और ज़्यादा प्रोटेक्ट हो जाते हैं specially यह आपका सबसे ज़्यादा बार्क करेगा अगर आप option selling करते हैं बहुत आप लोगों ने देखा होगा market आपके favor में जाता है बट problem क्या आता है वहां पर पहले stop loss चले जाता है stop loss जाएगा क्यों यह chart सिर्फ आप नहीं देख रहे हैं यह chart हर बड़ा player देख रहे हैं यह chart institution भी देख रहे हैं यह chart big player भी देख रहे हैं वो क्या कर रहे हैं वो hunting करते हैं stop loss hunting जिसके बारे में आपने सुना होगा वो hunting करके आपका stop loss लेके profit करते हैं अब उन्हों ने देखा कि यहां पर 37 lakh people हैं तो that means अगर उन्हों ने इसको hunt कर दिया तो सबसे जादा लोगों का नुकसान इस position पे हो जाएगा तो आप लोगों ने करना smartly वहां से एक कदम न जाए या फिर pullback ले ले इस case में आप safe हो जाते हैं similarly आप example ले सकते हैं bank nifty कभी यहां से आपने क्या करना है simple bank nifty को select करना है और यहां पर भी आपने क्या देखना market कहा है 39600 पे recent में सबसे ज़्यादा volume कहां पर है 39500 में put बाली site and यह यह देखेगा यहां पर volume कितना देख र है यहां पर देखे 40,000 पर 40,000 से पहले हमें volume ही बहुत कम दिख रहा है तो यहां पर क्या है आप 40,000 के बजाए कहां पर लगा सकने 40,100 पर इससे क्या होगा पहले किसका stop loss जाएगा 40,000 वाले का उसके बाद क्या होगा आपका जाएगा और secondly देखे यहां पर गया यहां पर market आएगा तो 40,000 को touch करके क्या करेगा market वापिस जा सकता है तो इस case में क्या होता है आपका stop loss बच जाता है और अगर आप option seller है I can guarantee you कि ये 100 points ज्यादा बड़े difference नहीं करेंगे ज्यादा बड़ा आपको loss नहीं हो रहा होगा because आपके favor में theta भी है आपके favor में time decay भी है तो यहाँ से क्या होगा उतने point market increase नहीं करेगा जितनी आपकी expectation होगी तो इससे क्या होगा loss जरूर थोड़ा सा जरूर बड़ेगा but winning possibility बहुत जादा बढ़ जाएगी तो इसलिए आप लोग option chain को इस तरह किसे अगर use करेंगे stop loss लगाने के लिए तो I can guarantee 8 out of 10 times आप बहुत बड़िया profit कमाएंगे दो time आपको थोड़ा सा बड़ा stop loss देना पड़ेगा but वो आप एका trade में ही recover कर लेंगे तो यह smart way होता है stop loss को लगाने का using the option chain मैं personally इसको use करता हूँ आप चाहें तो मैं आपको आने वाले दिनों में एक वीडियो भी बना दूँगा कि जब मैं stop loss लगाता हूँ तो मैं कैसे option chain की help लेता हूँ for the practical example तो यह वीडियो specially इसी purpose से बनाई गई है कि आप stop loss बिल्कुर perfectly use करिए और आप winning possibilities को भी increase कर लिजेगा अगर आपको इससे related कोई भी confusion हो तो comment में ज़रूर mention करिएगा अगर आपको कुछ भी वीडियो में सीखने को मिल रहा हो तो वीडियो को like करके motivate ज़रूर करिएगा और आप जूट सकते हैं हमसे हमारे channel को subscribe और bell icon दबाके इसके अलावा आप मुझे follow भी कर सकते हैं MyTradeLogic के नाम से Instagram, Facebook, YouTube और specially Telegram पे मैं आपको इसी नाम से मिल जाओंगा जहां पे मैं धेरो trades, strategies और learning things share करता रहता हूँ with the time चाहे वो free वाला Telegram हो चाहे फिर premium group हो और जाते चाते right side में option selling की video का link attach कर रहा हूँ जिसमें आप ये strategy use कर सकते हैं कि कैसे option selling के time में option chain को use करके मुझे stop loss लगाना है तो वो video का link आपको right side में मिल जाएगा आप जाके ज़रूर चेक करेगा उससे related भी कोई confusion होगा तो comment में mention ज़रूर करेगा तो तब तक आप हमारे channel पर जाके और भी videos देख सकते हैं उससे related कुछ भी आपको information चीए तो आप मुझे telegram या whatsapp पर भी message कर सकते हैं तो see you in the next video take care and thank you